Hello दोस्तों नमस्कार। अगर आप OnePlus 9 या 9 Pro smartphone के यूजर्स हैं तो आप अपने डिवाइस पर Oxygen OS 12 के Developer Preview 2 पर होंगे, तो इसके द्वारा आप कैसे वापस से Oxygen OS 11 के स्टेबल वर्जन 11.2.9.9 पर जा सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको काफ़ी सिंपल तरीके से जानकारी देने वाला हूं, जिसमें आपको क्या कुछ स्टेप फॉलो करने हैं सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जब भी आप इस टेबल पर आएंगे, Downgrade करेंगे, इसके लिए आपको बैकअप लेना रिक्वायर्ड है। आपको यहाँ पर अपने डेटा का बैकअप जरूर बना लेना है, वो किसी और स्टोरेज डिवाइस में आपको सेव कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको अपने डिवाइस पर दो फाइल्स डाउनलोड करनी होंगी, एक जिप फाइल, दूसरी एपीके फाइल होगी। जिप फाइल को सिंपली आपको इंटरनल स्टोरेज के अंदर कुछ इस तरीके से सभी फोल्डर्स के नीचे डाल देना है, जिसको किसी भी फोल्डर्स के अंदर नहीं रखना है। इसी के साथ दूसरी जो फाइल्स होगी वो आपको डाउनलोड के फोल्डर में देखने को मिल जाएगी, वहीं पर आपको इसको इंस्टॉल कराना है कुछ इस तरीके से। इंस्टॉलेशन पर आप टैप करेंगे तो ये आपसे परमिशन पूछेगा एप्लीकेशन की, अगर आपने नहीं दी है तो आप परमिशन दे दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर इसे ओपन करना है और आपको ये जो फाइल देखने को मिल जाएगी इसे आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको वार्निंग देखने को मिलेगी, आपके द्वारा चयनित पैकेज इंस्टॉलेशन के बाद आपके डिवाइस को फैक्ट्री डिफॉल्ट पर रीसेट कर देगा। क्या आप वाकई इसे स्थापित करना चाहते हैं? तो आपको कंफर्म करना है और लॉक स्क्रीन का पासवर्ड डाल देना है अगर आपने लगाया हुआ है। उसके बाद कुछ समय आपको इंतजार करना होगा। इसके बाद ये जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो होना शुरू हो जाएगा। आपको 100% तक होने तक का इंतजार करना है। उसके बाद रिबूट पर आप टैप कर देंगे और आपका डिवाइस यहाँ पर वाइप होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद एंड्रॉयड जो है वो बूट करेगा और आपको यहाँ पर पूरा का पूरा डिवाइस बूट होने के बाद में सेटअप करने के लिए देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर हेलो लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। अब आप अपने डिवाइस का पूरा सेटअप कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद आपको मैं यहाँ पर दिखाऊं कुछ इस तरीके से ये होम स्क्रीन इसकी आ चुकी है। अब मैं इसके अबाउट फोन सेक्शन में दिखाऊं तो ये आपको Oxygen OS 11 का वर्जन 11.2.8.8 देखने को मिल जाता है। इसके बाद आप सिस्टम पर इसके जाएंगे, वहां पर सिस्टम update शो हो जाएगा आपको लेटेस्ट Oxygen OS 11.2.9.9, जो कि आपको चेंज लॉग भी मेंशन करता है आपके सिस्टम update के अंदर ही। तो इसे आप यहां से update कर सकते हैं, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा आसान तरीके से मैंने बताया। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें। साथ में आपको बता दूं, Oxygen OS 11.2.8.8 के बाद आप 2.9.9 को update करेंगे सिस्टम के द्वारा, वहां पर कोई भी डेटा इरेज नहीं होगा। उम्मीद करता हूं अगर कोई सवाल या जवाब है तो आप मुझे Telegram या Instagram पर मैसेज भी कर सकते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।